अगर CBC 50-50% को फर्मुला खुल लेती है ना तो आपका परसंटेज कुछ ऐसा बनेगा 78.8% अगर बेस्ट ओफाइब टर्म्स को हम लोग फॉलो करते हैं तो आपका परसंटेज उठकर क्या आ जाएगा 79.6% अगर CBC इसको ले लेती है ना तो वारे नियारे हो जाएंगे बच्चों आप लोग खुश हो जाओगे कि सर जो बोल रहे थे हमारे फेवर के लिए बोल रहे थे दिमांड में क्यों हैं सब इसकी दिमांड क्यों कर रहे हैं अब यह CBC को भी समझ में आ रहा है गाइस बहुत बड़ी खुशकबरी है और मैं इसमें आपको explain भी करूँगा बहुत सारे बच्चे मुझे लगातर कह रहे थे आथ सुबह के वीडियो में भी मैंने comment section में देखा कि सर best of either terms जो है इसको एक बार आप clear कर दीजे clarity नहीं है बहुत सारे यूट्यूबर ने उल्टा सीधा समझा दिया चीके तो CBC इसको आप favor कर रहे है और म CBC ने उन्होंने खुद कहा था कि 50-50% से उठ करके या दूसे जो वेटर सिस्टम है उसको accept किया जा सकता और इसके लिए CBC लगातार academia से expert से सबसे राय ले रहे हैं तो जो positive जो निकल कर क्या रहा है वो यह है कि best of either term subject wise सबसे best method हो सकता है जिससे कि CBC का सिर भी नहीं जुकेगा अब क्यों नहीं जुकेगा और क्या चीज़ है यह मैं आपको छोड़े से वीडियो में जल्दी से समझा दे रहा हूँ इसको देखना यह आपको best way में आपको explain कर देगा कि why we all should support we all should support what किसको best of either term subject wise मैं पहले दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों का हिम्मत जो है न वो बढ़ जाए चीक है तो पहले यह देख लो उसके बाद में कुछ आप लोग और देखना मतलब वेटे सिस्टम अगर changes हुआ तो यह देखो क्या होगा marks आपको जो भी मिले मैं भी आपको दिखा दूँगा लेकिन जो जो marks आपको debut होते हैं वही marks पे suppose आपने English में 30 marks लिया term 1 में term 2 में 20 marks लिया suppose science में आपने term 1 में 20 marks लिया term 2 में 30 marks लिया इस तरह से करके जो भी marks था अगर वो भी रहता है तो देखो percentage का क्या फरक पड़ेगा अगर CBC 50-50 percentage को formula को लेती है ना तो आपका percentage कुछ ऐसा बनेगा 78.8% जो marks अभी मैं आपको percentage उठकर के आजाएगा 79.6% लेकिन अगर CBC जो हमारा demand है best of either term से उठकर के subject wise को ही चुन ले अगर CBC इसको ले लेती है ना तो वारे नयारे हो जाएँगे बच्चों आप लोग खुश हो जाओगे कि sir जो बोल रहते हैं हमारे favor के लिए बोल रहते हैं लेकिन मुझे स्कूर किया सब कुछ वही है लेकिन percentage का फर्क देखो 78.8% 79.6% 85.6% यह फर्क पड़ेगा इसी लिए हम सभी जो मैं support कर रहा था खासत और पे आप लोगों को करने बोल रहा हूं वो best of either terms subject wise इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि यही चीज आपको justice दिला सकता है और बले term 1 मे unfair mean use हुआ हो या कुछ भी वह आप जीच जाओगे ठीक है तो चलो एक बार जल्दी से मैं आपको आगे कभी दिखा देता हूं ऊपर का भी ठीक है थोड़ा से इसको छोड़ा कर लेते हैं I hope कि आपको दिख जाए ठीक है यह देखो यहां पे हम आपको दिखा दे रहे हैं य आपका यह इंग्लिश का पेपर है फिजिक्स है केमस्ट्री है मैस है CS है ठीक है टोटल इंटर्नल असेस्मेंट है ठीक है मतलब टोटल यह जो भी कुछ हुआ और यहां टोटल मार्क्स और यह है परसंटेज तो क्या फरक पड़ेगा यह देखो कि आपको अगर यह यह मार 25 मान लेते हैं इंग्लिश में टर्म 1 में 25 तर्म 2 में 35 इस तरह से करके मिला यह फिजिक्स में 20 25 चैमस्ट्री में 25 20 मास में 30 20 CS में 34 30 इस तरह से मास मिला तो आपका जो वेटेज सिस्टम तीन वेटेज सिस्टम अभी जो सिविसी के नजर में घूम रहा है हमने यहां पर 30 70 सब्सक्राइब को नहीं चुना उसको हटाई दिया हमने तीन को कंपारेजन किया 50 50 best of either terms best of either terms subject wise तो क्या फरक पड़ेगा समझ लो आप इस एक चार्ट पेपर से आपको सारा ची समझ में आ जाएगा कि यह हो जाएगा 50 50 के अगर हिसाब से आप एड-on करोगे ना तो आपका परसेंटेज बनेगा 78.8 परसेंट बनेगा सोचो मार्क्स आपके उपर नीचे हो सकते हैं अग्जामपल कि सेम मार्क्स रहने पर 50 50 सिस्टम के हिसाब से आपका कितना परसेंटेज निकलेगा मदब कितना परसेंटेज बनेगा आपका और best of either terms subject wise के हिसाब से तो जब हम best of 50 50 लेते हैं तो 78.8 बनता है best of either terms लेंगे तो इसी नंबर पर आपका जो मार्क्स जुडाएगा ना best of either terms के हिसाब से वो हो जाएगा 79.6 ओ माई गॉड देखो कितना पर फर्क पड़ा ठीक है अब लेकिन सबसे बड़ा फर्क कहां पढ़ रहा है जो हम कह रहेते हैं यहां पर best of either terms subject wise क्या है फिर से मैं समझा दे रहा हूं दोनों टर्म में जिस सब्जेक्ट में आपका ज्यादा मार्क्स आया उसको चुन लिया जाए ठीक है तो अगर वैसा करते हैं तो यहां पर देखो फर्क क्या पढ़ रहा है 85.6 एक ही मार्क्स पे कितना का डिफरेंस है तो आप क्या कहते हो मुझे बताओ ठीक है और जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि आपके लिए हम लगातार लेकर आए हैं यह आप देख रहे हो आपके ही डिमांड पर हमने यह लांच किया study with विशाल सर चेके लगातार इसमें हम आपको तमाम जो नोट्स है class 10 11 12 चेके तीनों classes के आपको सारे नोट्स मिलेंगे free of cost study with विशाल सर आप लोगों ने बहुत support किया सिर्फ दो दिनों के अंदर में आप लोगों ने बहुत ब प्लीज इन वीडियो को जादा सारा request करो क्योंकि यह चैनल जो बनाना study with विशाल सर यह बनाया ही गया है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए टिके जिसमें नोट्स मिलेंगे free of cost so please support us मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अभी क्लिए बस इतना जै हिंद जै भारत झाल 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 झाल